हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो? आई होप आप सब ठीक होंगे। तो आज मैं आप सभी से ऐसे मोमो की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ जो बनाना इतना आसान और खाने में इतनी ज़्यादा टेस्टी चटपटी लगती है ना कि आप मार्केट का मोमो खाना भूल जाएंगे। तो आज का मोमो मैं बनाने वाली हूँ सिर्फ घर की रखी हुई सामानों से। तो मैं यहाँ पे खीरा ले ली, आलू, बीटरूट और गाजर, थोड़ी सी प्याज। तो ना सभी सब्जियाँ को मैं एक एक करके ग्रेट करके रेडी कर लूँगी। तो मैंने जो आलू को कद्दूकस करे थे ना, तो आलू को मैं पहले फ्रेश करके धो के एक बर्तन में रख ली हूँ और बाकी जो बची हुई है तो एक एक करके मैं सभी को ग्रेट कर लूँगी। सो फ्रेंड्स, वीडियो को पूरा अंत तक देखिएगा। अगर वीडियो अच्छी लगे तो उसे लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। तो मैंने यहाँ पे गैस को ऑन करके कढ़ाई को रख दी और कढ़ाई ना अच्छे से गर्म हो गए तो मैं उसमें डाल दी सरसों का तेल। और तेल गर्म हो जाने के बाद बारीक कटी हुई मिर्ची को मैं डाल दी और उसे थोड़ी देर भून ली। उसके बाद मैं उसमें डाल दी बारीक कटी हुई प्याज को और प्याज को ना थोड़ा सा गैस की मीडियम फ्लेम पे सॉफ्ट होने तक भूनना है। तो देख सकते हैं प्याज अच्छी तरह से सॉफ्ट हो गए हैं। तो मैं इसमें डाल दी कद्दूकस की हुई आलू को और आलू प्याज को ना एक से दो मिनट तक ऐसे गैस के मीडियम फ्लेम पे भूनना है। तो देख सकते हैं एक से दो मिनट हो चुकी है। तो मैं इसमें डाल दी कद्दूकस की हुई गाजर और बीटरूट को और फिर से मैं इसे एक से दो मिनट तक भून लूँगी। तो फ्रेंड्स, मैं इसमें डाल दूँगी आधी छोटी चम्मच की इतना नमक आनी स्वाद अनुसार और आधी छोटी चम्मच से थोड़ी सी कम हल्दी पाउडर। और सभी चीज़ों को मिलाने के बाद उसके बाद मैं इसमें डाल दूँगी खीरे को, जो मैंने ना खीरे को कद्दूकस करके रखे थे। और फ्रेंड्स, ये मोमो ना जैसे अगर घर में शिमला मिर्च, पत्ते गोभी वगैरह नहीं भी है ना, तब पर भी आप इसे बनाएं और बहुत ज़्यादा टेस्टी और चटपटा बनता है। बच्चे भी ये मोमो को ना बहुत ही आसानी से खा सकते हैं और इतनी ज़्यादा टेस्टी चटपटी लगती है ना कि अगर एक बार बना के खा लेंगे तो लगेगा क्या मार्केट वाला मोमो तो बिल्कुल भी नहीं खाएंगे। तो देख सकते हैं सारी सब्जियां को मैं मिला के इसे ढक दी और गैस की फ्लेम को मैं बिल्कुल लो में रखी हूँ। तो देख सकते हैं थोड़ी देर हो चुकी है और सारी सब्जियां बिल्कुल सॉफ्ट हो गए। मैं साथ ही डाल दी एक छोटी चम्मच काली मिर्च जीरे के पाउडर, एक छोटी चम्मच मैं इसमें डाल दी धनिया पाउडर, आधी छोटी चम्मच लाल मिर्ची पाउडर और एक छोटी चम्मच गरम मसाले के पाउडर। तो सभी चीज़ों को मिला लूँगी। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स, एक से दो मिनट हो चुकी है और सारी सब्जियां अच्छी तरह से भून गए हैं। बहुत ही बढ़िया इससे खुशबू भी आ रही है। तो अब मैं ना गैस को ऑफ़ करके इसे ठंडे हो जाने दूंगी। तो फ्रेंड्स, आज का जो मोमो मैं बनाने वाली हूँ ये बनने वाली है गेहूं के आटे से। साथ ही डाल दी मैं इसमें आधी छोटी चम्मच से थोड़ी सी कम नमक और थोड़े थोड़े पानी इसमें डालते जाएंगे और इसे और इसे जैसे हम लोग नॉर्मल रोटियां की तरह डो कैसे लगाते हैं, बिल्कुल उसी टाइप का इसका डो लगाना है।
तो फ्रेंड्स, आप अगर नहीं भी मतलब मैदा अगर खाना चाहते हैं तो आटे से भी बहुत ज़्यादा टेस्टी स्वादिष्ट मोमो बनती है। तो मैं डो लगा के तैयार कर ली। तो मैं यहाँ पे गैस को ऑन करके कढ़ाई में डाल दी एक बड़े गिलास की ना पानी और गैस की फ्लेम को मैं मीडियम में कर दी हूँ और इसे ढक के ना इसे उबाल आने तक वेट करूँगी। तब तक मैं उधर मोमो में स्टफिंग डाल लेती हूँ। सो फ्रेंड्स, मैं यहाँ पे बड़े बड़े साइज़ का पहले लोई बनाऊँगी और हल्के से आटे से ऐसे मतलब सूखे छिड़क के और मैं इसकी बड़ी सी रोटियाँ बना ली। तो बहुत कोई ऐसे छोटे छोटे बनाते हैं तो उसमें बहुत ही समय लगती है। आप एक बार में बड़े साइज़ का रोटियाँ बना लें, कोई गिलास या कटोरी ले लें और उससे उसका शेप दे दें। तो जैसे आपको छोटा बड़ा जिस साइज़ का मतलब बनाना हो, तो मैं यहाँ छोटे छोटे ही मोमो बनाऊँगी। तो देख सकते हैं मैं यहाँ पे एक गिलास ले ली हूँ छोटा सा और उसी से मैं इसमें कट लगाई। तो ऐसे करने से ना मोमो बनाना बहुत ही आसान हो जाता है, आप झटपट से बना के मतलब इंजॉय कर सकते हैं। तो देख सकते हैं मैं सभी को मतलब कट करके रेडी कर ली हूँ और एक एक करके मतलब सारी ऐसी छोटी छोटी जो मैंने रोटियाँ रखी हैं ना, उसे मैं ऐसे हाथों में ले लूँगी और उसके अंदर मैं डालूँगी स्टफिंग को। तो फ्रेंड्स, आपको जैसे आता हो आप उसी शेप का बनाएं। तो आज मैं बनाने वाली हूँ पत्ते वाले शेप को। तो दोनों किनारे को पकड़ें और उसे अंदर दबाएं। जिस किनारे को आप मोड़े उसको अंदर दबाएं, फिर जिसको मतलब मोड़े उसको अंदर दबाते हुए फिर दूसरे को पकड़ें। ये देखिए कितने आसानी बन गई ना। इसी तरीके से मतलब मैं एक एक करके सारे मोमो को बना के तैयार कर लूँगी। तो आप चाहें तो इसे जैसे पोटली वगैरह होता है उसका भी शेप आप इसे दे सकते हैं। तो कोई भी मतलब शेप का आप बना के खाएं, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी तब पर भी लगती है। थोड़ा शेप से यही होता है क्या देखने में थोड़ा अच्छा लगता है। और देखिए मैं एक को मतलब पोटली वाला ही बनाई, पोटली वाला तो और भी आसान है। मतलब बीच में स्टफिंग को डाल देना है, किनारे को ला के एक जगह मतलब इकट्ठे करके बना लेना है। तो मैं सारे मोमो को बना के तैयार कर ली हूँ। और जो मैंने कढ़ाई में पानी डाले थे ना, देखिए कितना बड़े उससे बुलबुले आने लगे हैं। तो मैं यहाँ पे एक छोटू सा मतलब जो टिफ़िन बॉक्स का ढक्कन वगैरह होता है तो मैं वही का उसी का यूज़ करी हूँ। और ये जाली वाला कटोरा, तो मैं उसी के ऊपर ना सारे मोमो को रख दिए और इसे गैस की हाई मीडियम फ्लेम पे मैं 10 मिनट तक इसे उबालूंगी। तो अगर उससे भी पता ना कर सके तो फ्रेंड्स इसका जो कलर है ना बिल्कुल ट्रांसपेरेंट कलर का हो जाएगा। तो उससे पता चलता है कि जो मोमो है वो बिल्कुल तैयार है पक के। तो अभी मोमो बहुत ही गर्म है फ्रेंड्स, तो मैं गैस को ऑफ करके सारे मोमो को नीचे कर ली हूँ।
तो अब ये देखिए थोड़ी देर हो चुकी है और मोमो ठंडे हो गए, तो मैं सारे मोमो को अब मैं सर्व कर लेती हूँ। तो देखिए देखने से ही पता चल रहा है ना, इसका कलर में थोड़ा सा लाइट आ गई ना, ये बिल्कुल ट्रांसपेरेंट कलर का हो गया है। तो ये है Homemade मोमो की चटनी। तो चलिए अब एक मोमो को मैं तोड़ के इसके साथ चेक करके देखती हूँ कैसी बनी है। ये देखिए फ्रेंड्स कैसी लग रही है मोमो, एक कमेंट ज़रूर कीजिएगा। So bye bye.